हलो फ्रेंट्स बहुत बहुत स्वागत है तो अधा सार यांदा मेरे चैनल शाइना गोल ते ते फ्रेंट्स आज दी वीडियो विच अपा डिस्कस करने वाले हैं तक जड़े भी M.C.U.S. आये होई ने पीए स्टेट पेपर 2 वीच ओ आज अपा डिस्कस करने वाले हैं तो नालनाल कोशंस दे नालनाल ही जड़े भी कोशंस आनगे ओधर इलेटेट जड़ा क latent में तो नालनाल के से आज करने लिटव नालनाल ही एकस्पेन тех करनेां एदे नालना लपा थोड़ा थोड़ा जिट्स टाइब दी कोश्चन्स आंगे वह कंटेंट भी डिसकस करांगे ते फ्रेंट जदू पहलना मैं तो डिनल सीडीपी दियां सारियां थियोरीज डिसकस कर चुकियां वह बहुत इंपोर्टेंट हो ज़रूर देख लिए क्योंकि डिसकस नहीं का रही है प्लेइलिस्टां बनिया हुई यानि जे कुछ मेंनों अलग तो लग दे ठीक है मिटीरियल रिपीट करनदा कोई फैदा नहीं है गा जेड़ा कुछ मैं डिफरेंट लेके आसा दियां तो अडिवासते होन मैं ओ लेके आ रही है वीडियो वीच ठीक पेडागोजी मेराथान दी ठीक है तुसी ओ जरूर देख लेना ते चलो फ्रेंट स्टार्ट कर दे आज दी वीडियो देना एद्धू पहला तुसी करना एक काम जे तुसी हल तक मेरे चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता तैनो सब्सक्राइब कर लो नाले बेल आइकन ते क्लिक कर दो ताकि में जदो भी वीडियो नहीं अपलोड करां तो अड़े फोन थे ओ ब्लिंक ब्लिंक ओधी नोटिफिकेशन आन लग जे तो स्टार्डिंग विद फॉर्स्ट कोशन देखो कोशन नंबरा तहीं ना जाई हो क्योंकि मैंने स्क्रीन शॉर्स लेके तो डिव अब यूगता मुल डेफिनेटली मैथ है ताप सब्जी वी लेन खड़ांगे न ताम यह थे मैथ हो जाना है तो दिश्टिप्लिनरी वैल्यू एवी मैथमेटिक्स वैल्यू इंटलेक्चल इंटलेक्चल इस रिलेटिटली तो माइंड थीके बाधिक मुल दिमाग नाली त अब यह थे मैथमेटिक्स है इट मीज अपना जड़ा करेक्ट ऑप्शिन ओरे की हो गया ऑप्शन दी तार्मिक मुल ठीक है जी अगला कोशन देखो 100 विच अधु फोलिंग इस मेस्ट मेथड फॉर्ट फॉर्ट इचिंग जुमेट्रिकल थियोरम्स एड सेकेंडरी स्कू विद्धी क्योंकि एनलाइज कर देआ फिर उनों सेंथासाइस कर देआ एनलाइज कर देआ थियोरम्स नों फिर उनों अपपा अप्लाई कर ला निया तो अपना ऑप्शन सी ओरे की हैगा जी करेक्ट आंसर नेक्स्ट देखो तो mathematical formula can be reduced by यानि कि उन mathematical formula अपक के में काड सकते हैं वह नतीजे के में प्राप्त कर सकते हैं या फिर कि में बना सकते हैं ओक हैगा अपना inductive method यानि की आगमन विदी राही inductive method वी चपक की क्या सी पहला अपा जड़े basic चीज़ा ने ओधी गाल कर देयां ठीक है जड़ियां भी basic हुन दियांने या फिर कोई examples ले ले लियां फिर अपा rule तक पहुंचे देयां यानि की इना ने की क्या है यानि की बनानी है ठीक है प्राप्त किते हैं या बनाए जा सकते हैं ओ की या अपना inductive method जड़े deductive method है ओ की कहनद है भी पहला तुसी rule दसो या फिर ओधा formula दसो या फिर जो भी तुसी main equation है गिया ओधासो फिर example लो या फिर फिर ओधिया वैल्यूस पूट करो ए चीजा हुंदी है ठीक है इंड़क्टिव तर डिड़क्टिव दोन्नों ही method बहुत important है question अंद ही हुंद है हर paper विच question पर इंड़क्टिव तर डिड़क्टिव method है ठीक है जी laboratory method के रहा हुंद है जिथे आप experiment कर देयां discussion method के रहा हुंद है जिथे अपना वारतलाप कर देयां जिवे औरे लिखिया है वारतलाप विदी रही कोई topic देता होते discussion हो रही है बच्चे भी discuss का रहे ने थे teachers भी लेकिन जो तो mathematical formula deduce करें दिगाल होए अपने और एक correct answer केड़ा हैगा option a inductive method next a scientific evaluation procedure for mathematics students is based on scientific evaluation बच्चा दिजपा करनी है ठीक है ते ओ केड़े विदी रही होएगी objective type questions रही होएगी essay type questions रही होएगी oral testing या फिर all of these इधा correct answer हैगा all of these यानि कि इना सारे तरीके ही अपनाने चाहिए पैने ने objective test भी लेने होंगे बच्चे दे ऐसे type questions भी लेने होंगे ताकि उनना थी vast knowledge देखी जा सके कि अपने वेना लोग कितना चीजनों elaborate कर सके देने oral testing भी होंदी है ठीक है ता all of these आपना की हैगा correct answer who said mathematics is the gate and key of all the sciences एक इने के हाया जी एक के आया है back on ने ठीक है definitions से भी questions आ जान देने next who said mathematics is the mirror of civilization एक इने के एक जी होग बनने ठीक है option D की होगा आपना correct answer the project method of teaching was developed by हूने थे देखो दो नाम विच बच्चे अकसर confused हुन देने निकता john dew है एक किल्पैट्रिक है सब तो पहला में तो अंदास था जड़ा develop किता था method जिन इंट्रोड्यूस किता सी ओ है गे john dew ही किल्पैट्रिक इनना दे ही student रह चुके ने जिनना ने project method नो हो ज्यादा higher level थे ने explain किता या फिर हो ज्यादा details दसी है लेकिन initial अपा पुछ दे हुन निया हमेशा कौन इदा जनम दाता है या फिर की ने develop किता की ने propound किता ठीक है ओ कौन है answer अपना john dew ही ने project method नो develop किता सी ठीक है अगे higher level तक किल्पैट्रिक लेके गई सी जड़े john dew ही दे ही student रह चुके ने next meaning of the word heurisco is to discover heuristic method में तो नो करवाया सी methods of teaching marathon session विच जिते सारे सारे methods of teaching में एक की वीडियो विच तो नो करवाया सी ठीक है थे another video विच में तो नो वो सारे methods थे जड़े भी MC की उस बंदे ने आया होई ने ओ आप डिसकस किते सी या ना जित उसे वो sessions attend किते है तो नो पता होएगा heurisco means to discover कोई चीज दी खोज करना यानि की खोजना next 107 चलो वैसे पेड़ागोजी दे question या पा कर ला निया फिर भी 0 is a केड़ा number है 0 rational number है irrational number है natural है या non real number है हुन देखो natural numbers केड़े हुन देने वांतो लेके infinity तया कर जड़े भी numbers हुन देने यह केड़े हुन दे है अपने natural numbers rational number हुन देज जीरो क्योंकि अपा देखो सब तो पहले ही गालता है नू नू नंबर लाइन ते represent कर रहे है rational number ठीक है all the numbers that can be represented on the number line are rational numbers ठीक है बिल्कुल simple हो गया question number 107 दा की option अपनी a correct next for evaluation a teacher should use अगर evaluation करना है teacher नू केड़ा method यूज करना चाहिए अगेन सारे तरहने method यूज करने चाहिए क्योंकि इनना नहीं आए नहीं क्या वी तुसी formative evaluation करना है या इनना नहीं क्ला evaluation क्या क्ला मुलांकल दी गाल किती है ता अपपा कवांगे सारे तरीके यह अपनाने चाहिए जी अपपा गाल कर दूरे formative assessment दी जीवे मैं तो अनुदस्य है कि एदी वेटेज के नहीं हुंदी है चाली परसेंट नंबर formative दे जूड़ दे है ते ऐसे दे जूड़ दे है जी 60% नंबर ठीक है फाइनल पेपरां दे वीच जी आपा गाल करिये ते जब आप formative दी गाल करिये ए की दे थू होगा यह हो गया तो और ओरल टेस्टिंग यह फिर अब्जेक्टिव टायू कोश्यंस ओप्शयंस देख के पता लग जाना हुंदी है लेकिन जड़ सम्मेटिव एवैलुएशन है न यह ऐसे टाइप कोश्यंस जनरली एदे थू किता जंद है जी मैं आपा कै दान यह सेशन दे एंड पेपर ल गरूप इस हुन आ पनू चार वर्ड्स दिते हुए ने पड़ो कि यह एलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री जोमेट्री ते मैथमेटिक्स हुन जड़िया पहलिया तिन आप्शना ने एं मैथमेटिक्स दियां ही ब्रांचिज ने हायर क्लासिज विच्छा पर देख दियां प सब ब्रांचिज ने ए भी स्कते सी लेकिन मैथमेटिक्स की एना दा है नेक्स देखो प्राब्लम्स इन टीचिंग मैथमेटिक्स इस द्यू टू जे गनितपड़ों विच्छ क्लास विच कोई भी दिक्कत आं दिया समस्य आं दिया उदा कारण की है वड़ियां क्लास था यानि कि क्लास्रूम दा साइज वड़ा होना मतलब यह नहीं कि कंदा मतलब जड़ी चाहते हो वड़ी आया कुछ मींस बच्चे ज्याद आने हो दे विच्छ दूज्ज की ए टीचर्ज दी टीचर्डी क्वालिफिकेशन या फिर हैवे मैथमेटिक्स सिलेबर्स हुन देख जजबे आने तजुर्बे आनों पड़ा आनदा ठीक है एनी रियल लाइफ एक्जाम्पल्स होना ने देखे हो याने तो वदिया पड़ा आन देने अपना option जड़ी correct है कि और यह दे आपकदार रवाईया कि दा attitude होना तर टीचिंग दे प्रती आवदे स्टूडेंट से प अपना correct answer नेक्स्ट देखो remedial teaching is useful in finding हुन जड़ी remedial teaching है एक कदो हुन दिया सब तो पहला हुन दिया डाइग्नोसिस जी में doctor डाइग्नोस कर दया की problem है उसे तरह teaching वीच की हुन दिया डाइग्नोस कर दया कि बच्चा नू कित्थे problems आ रहे हैंने कित्थे difficulties ओ फेस कर रहे है एथे वैसे दा correct answer option भी होना चाहिए है difficulties of a child ठीक है कि बच्चा नू problems कित्थे आ रहे हैंने डाइग्नोस हो गया फिर remedial teaching वीच हुन दा कि ये basically एथे इननने question ही वैसे गलत दिता हो है remedial teaching is useful in finding ये diagnostic teaching होना चाहिए है कि useful in finding क्योंकि remedial teaching वीच है find नहीं कर दिया इंप्रूव क can be reduced by ये देखो हुन किसे होर साल दा पेपर है again same question चाहिए है अपना answer की होना हुरे a inductive method तुसी देखोंगे एस question थे inductive deductive method थे किन्ने questions आया होई ने तो तो दे बिलकुल tips थे होना चाहिए free दे number समझो जे तुसी ए methods चंगी तरा किते हुए है next the purpose of giving homework to students is जे बच्चया नू homework दितता जान्द है ओदा कारन की है to avoid workload of teacher teachers दा काम कटान लाई नहीं जी teacher दा काम क्यों कटान है to find out child's growth by parents parents किन्ने involve ने बच्चया दे growth भी ची या फिर उनना दो homework वगारा देख दी भी है कि नहीं देख दे it help the student in understanding the concepts better naturally जे homework दिन्या केड़ी चिज्जा दे दिन्या जडिया पपड़ा यह हुं दिया ने ओधिनल के बच्चया दी practice हुं दिया practice makes the man perfect ठीक है जिननी ज्यादा practice हुं दिया उनने concepts clear हुं देने अक next question the objective of teaching algebra to middle grade students is to enable student उरे answer वेसे टी किते हुए ने seeing relationships between numbers and looking for patterns in the relationship number विच संबंध देखना अते नमून विच संबंध देखना अपनी option A की होगी correct teacher wants to introduce two topic money transaction which of the following strategy can be used when money transaction यानि की जड़ा कोई पैसे है ठीक है अदान प्रदान करना है पैसे तो उधा सब तो best method कि ये role play करना वी बच्चा नू एक्चल पेजी स्टे लिख लेना पेपर से लिख लेना कि ये दास दानोट है वी दानोट है ये फिर सो अदा पांसो दानोट है ठीक है तो रोल ये अर्चो पैंती सो बैंक नू मोड़ना है ता पंदरा सो बकाया रहा गया ठीक है ए चीजहां सिख निया नेक्स्ट देखो जी 118 नंबर कोस्टिन वाई शूद टीचर इंवाल देंसेल्स इन इन सर्विस मैथ प्रोग्रम्स इन सर्विस के दे प्रोग्रम्स हुने रे ज इन सर्विस मैथ प्रोग्रम्स था कि जे टीचिंग विच कोई डिफिकल्टी जारिया ने, मेथद्स ओफटीचिंग विच चारिया ने या फिर चूंट विच टीचिंग प्रब्लम्स आरिया ने उननों कितना दूर किता जा सब दें next the sequence of steps for systematic problem solving skills is systematic problem solving skill दे जडे steps ने ओ किया है अब तबहला problem दे insight ओनू समझना फिर ओदे बारे सोचना फिर prepare करना ओ solution फिर ओनू verify करना that is option A बच्चो जी वीडियो तो नू पसंदार ही है helpful लगरी है नाला ने नू like ते शेर कर दे जाओ अगे देखो we talk about reducing the school burden on students अकसर जे तुसी NCF देख लो NEP देख लो ठीक है कोई भी कुठारी कमिशन चाके देख लो ओके कहन दे है कि बच्चा दा burden जेड़ स्कूल बड़न है ओक ताना चाहिए स्टिल वे गिव होंवग तो स्टुडेंट सेन मैथमेटिक्स वाई इस इट सो इंपोर्टेंट तो गिव होंवग अपा फेर भी बच्चनों होंवग दे देन्या क्यों जरूरिया हो इंडिपेंडेंट स्टडी बिलकुल बच्चे टीचर्स थी हल्प तो बीना खुद हुवग करन दी कोशिश कर दे है जो तो अपा करके देख देख देया फिर अपनो पतालाद है प्रॉलम्स की थ्यारिया नहीं फिर अपा बेटर समझ सब्देया है हेल्प्स यूटिलाइज एक्स्ट्रा टाइम डफिनेटली हैंट इन अंडर्स्टेंडिंग कॉंसेप्ट बेटर क्योंकि अपने कॉंसेप्ट जडेने ओ रिवाइज होरेने उन तूसी थियोरियां बारबार पढ़ देयां क्यों कर देयां ताकि अपना उन्ना नू एन्नि नेक्स्ट देखो विच और फॉलिंग इस नॉट रिगार्डिंग रेमेडियल टीचिंग रेमेडियल टीचिंग में था उनुदस्या कि यह बच्चे नुजड़ी भी प्रॉब्लम जान दियाने उनना कितना दूर कितना जावे की सॉल्यूशन होना दे कर दे जान उन केड़ी चीज नॉट ट्रू है यानि कि फॉल्स है इंडिविजुल काउंसलिंग वरकिंग शिस्टमाटिकली वरकिंग अनपर्पस्फुली विद्पिल और प्यूपिल्ट हून देखो वरकिंग अनपर्पस्फुली विद्यार्थ हैं न हुरी मार्ग देट स्ट्राटेजीज आर ब्रॉड मैथर्ड ऑफ टीचिंग एक इनाने क्या सी आएके डेविस ने जे तो नहीं भी पता ना सिरफ करेक्ट आंसर देखो कोश्चन देखो ते करेक्ट आंसर देखो जे पेपर्च तो अनूँ एज डिस कोश्चन आया ता करे ने जे प्रॉड आप टीचिंग एक टीचर दा अब्जेक्टिव जदो प्रॉड टीच दा अब्च्च नूँ पडा रहे है की हैगा ता की बच्चे एक्स्पेरिमेंट राही सिख सकन प्रॉड बिल्टी नूँ किवें यूज करने मैथमेटिक लेटरी विच ते ए बेस्ट अब्जेक्टिव ऑप्शन सी नेक्स्ट कुश्चन देखो एन आइसोसलेस्ट्राइंगल हैस एक सम दो पुझी त्री पुझ विच आइसोसलेस्ट्राइंगल सब तो पहला केड़ी हूं दिया ट्राइंगल जी दियां दो कोई भी साइट इक्वल नहीं ते तीजी सिमिट्री आँ देखो जी आँ लाइन ओफ की है थी सिमिट्री थोड़ी जी मेरितो राइट साइट ते बानगी एथे जी बनननी चाहिए ठीक है एक ही यह जी एधी मिरर इमेज तुसे देखोंगे न सेम लगोगी सिरफ वन रोटेशनल सिमिट्री है थी ठीक है वन ही इमेज बिलकुल सेम होवे ओं दिया है लाइन ओफ सिमिट्री नेक्स्ट कोशिन देखो विच वन अव तो फॉलिंग इस न ओपन एंडिड कोशन सब तो पहला देखो दो तरह दे कोशन उंदेरी कोशन एक क्लोस एंडिड एक उपन एंडिड कोशन विच की उंदा लिमिट आंसर जी में किसी चीज नो डिफाइन करना तुसी डिफाइन डागनल ठीक है होर डिफाइन लाइन सेग्मेंट ओधी चाहिता ने तुसी यावदा दिमाग नो क्रियेटिविटी तरह ना लिए उस करोंगे विधी मुल्टीपल सॉलुशन से तुसी कड़ो सुलुशन काड जी कर दियां open-ended questions ने, find two polynomials such that the degree of their product is five. उने इस तरह ने किनने सारे polynomials हो सदिया है जो पान्य दे product कर दिया degree डा, ठीक है, okay होवे five होजे, किनने सारी examples ने, it means अपा चूस करने है, अपनी creativity है, option one की open-ended question ठीक है जी, then find three rational numbers between one by two and one by three, ये विच भी किनने सारे unlimited rational numbers अपा find out कर सर दिया, second option भी किया open ended question हो गया, then third is verify x equal to 2 is a 0 if x minus 2 equal to 0, एक ही एक close ended question है क्योंकि अपनी creativity हो रहे कोई use नहीं हो रही, अब पैथे सिरफ prove करना है, verify करना है, ठीक है आप developer कोई नवी चीज नहीं हो रहे, invent कारे, जड़ी examiner नूँ पता हुए भी question भी चाहिए होना चाहिए होना चाहिए, clear हो गया जी, ता अपनी option B जड़ी है क्यों बिल्कुल सही होनी चाहिए, बोध 1 and 2 next, a constructivist teacher in mathematics constructivist की हुंदा है की अपनी knowledge दा निर्मान खुद करना हुन constructivist teacher in mathematics की करेगा, employees diagnostic model of teaching, investigative model of teaching, employees developmental model of teaching, या फिर adapt some model based on his or her physical settings, ठीक है, बिल्कुल वैसे सही option, options ही आप एनू discuss का लेने, कि तो अदिया, आप दिया physical settings किस तरा निया, nature of students की है, individual difference, एक class विच अलगलग तरा निया, slow learners ठीक है, gifted students हुन दे, deliquent students हो सख़दे ने, किसे नू देखन विच problem है, कोई, किसे नू किस तरा नि problem है, ठीक है, physical, psychological, दोना तरा निया प्रॉलम सुंदिया individual differences हुंदया, बच्चे विच उनना नू मद्दे नजर रख दे होई teacher अपना topic पढ़ा एक class विच, एही point C केंदे एही बिलकुल correct है, ठीक है जी next question देखो, in an assessment task what is 100% of 20, analyze the following responses student A ने की 100% of anything is the amount itself so 100% of 20 is 20, ता A ने की देख्या हुन student B, तुसे देखो student B तो नो देखन दी लोड भी है गी है options विच देखो कला student A दा जिकर है ता पब B नो क्यो पढ़ांगे no need to waste time, ठीक है, थोड़ा जा options करने भी चाती मार ले करो, ताकि अपा question कितो होता करीड करना है किनना कुछ करना है, उत्थी limit कर दिये, क्योंकि अपा सिरफ answer tick करके आने हो, नो नो पूरा दबूरा solve करके नहीं दखाना, ता इधा कि यह concept है ने देख लिया, बिल्कुल सही concept सीगा, कि 100% किसे भी चीज दा सौपरतीशत मतलब वो complete चीज कोई solve करन दी लोडनी, सिरफ conceptual knowledge बच्चे ने जड़िये, exhibit किती है, ठीक है next, mathematical language includes many words that sounds the same, but with different meaning कुछ यह होजे words हुंदे ने, जिनना दी अपक बोल देया, तो बिल्कुल सेम लग देया लेकिन उनना दा meaning जड़ा हैगा, बिल्कुल डिफरेंट हंदे इननों पकी कहन ने है, homophones मैं तो उन्नों English विच भी करवाया सी, ठीक है होमोफोन, homonyms, ठीक है morphines, काफी कुछ इतना दे करवाया सी कि ते ओ तुसी वीडियो ज़रू देख लिए होनना चो भी question आ देखो, mathematics विच भी पे है यही question, जड़ा तो मननों English विच भी करवाया सी तब होमोफोन ज़दा हैगा correct answer option A, सम्तु नी next question drawing conclusions from given true statements using rules of logic using rules, जड़ा पर rule तो शुरू कर दे होई ठीक है, rule तो शुरू कर दे होई किसी चीज़ दे conclusion तक पहुंचना है ओ की अपना deductive method of deductive reasoning यानि की option A rule तो लेके किथे अपना example तक या कोई conclusion तक पहुंचना है ओ की होगया deductive method ठीक है, option A की होगी निगमन with the अपना correct answer next, teacher must base his or her lesson plan on teacher जड़ा अपना lesson plan बनान दे है, पार्थ ही ओजना बनान दे हो कि दे अधा आरते बनाई जानी चाहिए है जड़ा subjectivity चे content है ये भी देखना चाहिए है, learners नू भी देखना चाहिए है सही ने, a mathematics laboratory in school is a place to do controlled mathematical operations, experiments या फिर to facilitate open-ended investigations and activities to keep teaching aids ता एठ थी answer की आएगा अपना option B that is to facilitate open-ended investigations and activities क्योंकि जित्धे mathematics laboratory दिखाला है उत्धे बच्चे खुद अपनी creative सोच नाल open-ended investigations ने activities है परफॉर्म कर दे है अगला कुशन है mathematics teacher can encourage creativity and originality of ideas through अपा किता सी project method की project method वीच की होंदा है बच्चे नू project दिता जान दा है बच्चा अपनी level ते चीजानो solve कर दा है, sort out कर दा है project वीच की चीजान चाहिए आने कितना उनू complete करना है चाहिए हो individual project है या फिर group project है उते बच्चे दी creativity show होंदी है अगला देखो method to check an already established mathematical result is जडी पहला ही स्थापित गनितक परी नामा दी पड़ चोल करन लई केडी वीदी होंदी है that is verification अपा कैन दे नी प्रूफ कर लिया, इन्हों verify भी करो verification भी करो है ठीक है option B अपनी होगी correct answer next, NCF 2005 has highlighted two kinds of aims of teaching mathematics the mathematics जड़ा marathon ओदी starting वीची जड़ा NCF ती वे पागाल किती सी की दो तरह दी aims होंदे ने एक होंदा narrow aim ते एक होंदा है higher aim, that is option B अपना की होगया उरे correct answer next question देखो what concept should be used to present the quadrilateral quadrilateral नो जपाने present करना तक केडा concept अपा यूज करांगे ओ करांगे polygons ठीक है parallelogram नी उज कर सादे क्योंकि इक special quadrilateral इक parallelogram होंदा है लेकिन polygon general quadrilateral नो पा की कह सादे एक polygon ठीक है जी next according to NCF 2005 to teacher the math in school is a high aim to generate the qualities in children that can think according to math and can debate ठीक है जिननाद यापा कहने है सोच mathematical हो जांदिया बच्चे mathematics नो real life वीचे use करना लग जांदिया then the nature of mathematics understanding is mathematics नी नेचर की हूंदिया logical हूंदिया logic यूज करकी अपा सारी हैं चीज़ां कर देया मैंसियां तो option सही की हो गया correct answer next the most effective teaching aid in mathematics is सब तो best effective जड़ी एड अपा कहने है प्रभा आफशाली अध्यापन एड केड़ी है ओ है जी विज्वाल एड जिवें हुन मैं तो अड़ा session वी लिया सी mathematics ता जड़ा अपाने मैंसुरेशन टपे किता सिगा ओदे विज्वाल चीज़ां दखाई या सिलेंडर हो गया या फिरिक क्यू बएड हो गया दिखाके चीज़ां चंगी तरह समझाया वी जा सद है ते बच्ची वनू समझ भी चंगी तरह सद है ता विज्वाल एड की है दा बेस्ट टीचिंगेड नेक्स वीचर दुफ़रींग फेक्टर इस दो मोस्त इंपॉरण इन प्लानिंग इस च्लास्टूम अक्टिविटीज जए तुसी प्लान करनी आने सब तो बेस्ट अ अपा की कहनेया फैक्टर केडा ओधी वीच हैगा अधिवीच या गा धिज्व उरता कपा मोटिवेट नहीं हो वांगे उरता कपा चीजनों प्लान नहीं कर सख़ें। Evaluation of the subjects should be based on both internal and external test. Internal भी होनी चाहिए, external भी होनी चाहिए। दोना दे बेशते जिमें की चल दी है ते ओमें ही चलनी चाहिए। Next, the main aims of questioning in the classroom are To create interest and curiosity to motivate the students to test the previous knowledge of students यानी की all of the above अपना की है, correct answer. Next, देखो हुन जड़े अपने वाले questions नहीं, हुने वैसे मैं तो नुकरवावी चुकियां ते इना दे answer तुसी मैंनो दाओंगे comment करके ठीक है, paper 2 दे According to NCF, developing children's abilities for mathematicsization is the main goal of mathematics education Which of the following is correct meaning of mathematicsization? केड़ा correct meaning है दा? दस्वो मैंनो comment करके एक question है गा, जी तोड़ा 113 question number है, ठीक है comment करके तुसी मैंनो इना दे correct answers दसने ले होना Which of the following terms is defined? केड़ी term अप already defined है गिया है? देखो जड़ी option A, B ते सी है न, ये undefined नहीं pointer नो define नहीं कर साथे, एक line नो define नहीं कर साथे, एक plane भी किया है, एक undefined term है लेकिन जी में diagonal हो गया, कोई angle हो गया, line segment होगी, ए चीजहां पर define कर साथे, तो अपनी option D, और किये, correct है गिये जी, ठीक है Next according to NPE 1986, up to what level mathematics should be compulsory in Indian schools? केड़ी level तक हुंदे ने? NPE ते according हो हुंदे जी, secondary stage तक ठीक है, as per NEP 2020, what should be the language of high quality textbooks and teaching learning materials for grade 7 mathematics students in Punjab जी, आप पंजाब दी गाल करी है, उत्थे केड़ी होनी चाहिए, option B, that is Punjabi and English Which type of problems are best for facilitating creativity in mathematics among students? Creativity दी जित्थे गाल आजे, उत्थे केड़ी questions होंगे, open-ended questions, ठीक है जी A class teacher administered a computer-based diagnostic test in mathematics to a group of students to assess their की assess करनी है, उनना दी, दसो जी, computer CBT, computer-based diagnostic test, जित्थे diagnostic test दी गाला गी उत्थे बच्चान दी learning difficulties नो diagnose करना, ठीक है Next दिखो, when someone says, girls as incapable of learning mathematics, it is instance of, कादा instance है यह मैंनों comment करके दसी हो, ठीक है, 113 number question, 119 number question ते अपना जड़ा last question हैगा, जी, इस video दा, that is which of the following is not an example of formative evaluation for standard 9 mathematics students, that is annual examination क्योंकि formative assessment evaluation को दो होंदी है, annual केड़ी होंदी है, यह summative होंदी है, यह summative होंदी है, बस तो उन्हें ना पता है न, formative केड़ी होंदी है, जड़ी 15 दिनावाद लेली, मिन्यवाद लेली, दो मिन्यवाद लेली हां, ओ केड़ी होंदी है, formative केड़ी होंदी है, जड़ी चमाही चल दियाने, ठीक है, 6 मिन्यवाद, या फिर अपा कहते है, annual, जोद एक समेस्टर दा, इक तो ड़ क्लास दा, फिनिश हो जानदा है, खतम हो जानदा है, annual examination कहने हों आप है, ठीक है, तो formative assessment केड़े होंदी है, annual नहीं होंदी, यानि कि option D अपनी की होगी, एथे correct answer, ते SNL friends अपनी एवीडियो भी होंदी है, complete, एदे नाल देखो जड़े सारे topics नेना, ओ अप थोड़े बहुत discuss भी कर लेने, ते important mcqs भी आप सारे discuss कर लेने, एदू पहला म mathematics से 50 most important mcqs सीगे, ठीक है, ओ तुसी ज़रूर देख लिए हो, हुन सारे जड़े links नेना, मैं एक एक लिंक तो अनू description विचे नहीं पा रही है, मैं playlist आप लिंक पा रही है, तुसी playlist खोलो, जड़े तुसी वीडियो देखना चाने हो, ओ तुसी देखो, ठीक है, टाइम बह ओ मैं तो अडेनल सांजी कर दी रहांगी, तो फ्रेंड्स ये वीडियो तो अनू helpful लगी हो, वे ने like and share जरूर करी हो, मिल दें आगली वीडियो विच, तिल दन, keep watching friends